हाल ही में हरियाणा के गृह और स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने खुद के शरीर पर कोरोना वैक्सीन का ट्रायल कराने का ऐलान किया था, जहां आज अनिल विज को देसी कोरोना की वैक्सीन कोवैक्सीन के तीसरे चरण में पहला टीका लगा दिया गया है। बता दें कि अब अनिल विज की बयालीस दिनों बाद जांच होगी। देश को इस वैक्सीन से बहुत उम्मीदें हैं और अगर ये वैक्सीन सभी की उम्मीदों पर खरी उतरती है तो बहुत जल्द इसे देश के कोने-कोने में पहुंचाया जाएगा। मंत्री अनिल विज को जब कोरोना वैक्सीन का टीका लग रहा था तो वहां मौजूद अधिकारी, उनके भाई और अन्य लोग बड़े हैरान हो गए थे। ट्रायल के दौरान विज के आसपास मौजूद अधिकारियों की जान सकते में आ गई थी। हालांकि उन्हें सफलतापूर्वक कोरोना का टीका लगा दिया गया। इसके बाद अधिकारियों को राहत की सांस मिली। अनिल विज को जब कोरोना का टीका लग रहा था तो अस्पताल में उनके भाई भी मौजूद थे। ये दृश्य देखकर उनकी आंखें छलक पड़ी थी, लेकिन जब सब कुछ ठीक रहा तो उनके चेहरे पर एक खुशी की मुस्कान नजर आई। अनिल विज को वीडियो कॉल की मदद से उनके परिजन देख रहे थे और वो लगातार स्वास्थ्य मंत्री का हौसला बढ़ा रहे थे। महत्वपूर्ण बात ये रही कि पूरी प्रक्रिया के दौरान अनिल विज एक पल के लिए भी चिंतित नहीं दिखे। बताया जा रहा है कि देश की इस कोवैक्सीन का परीक्षण 25,600 लोगों पर किया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के स्टेट नोडल अधिकारी डॉक्टर ध्रुव चौधरी ने जानकारी देते हुए कहा कि हर आयु वर्ग पर इस देसी वैक्सीन का परीक्षण किया जाएगा। इसका परिणाम करीब तीन महीने में आएगा। आप देख रहे हैं घमासान डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।